बंदे मतरम बीया आज सुबह सो के रजब उठा था मैं तो मुझे गले में खरास सी aquarium और सरददध भी हल्का इल्का कर रहा था अल्का माधा गर्म था तो मुझे लग गया कि आज बुकार होना मुझे और गला भी खराब हो रहा था थी हलका हलका खरास लग रही थी कुछ फस रहा था जैसे एक आटे गड़ते हैं तो मुझे लगा अज लब बीमार पढ़ने वालों बुखार भी होगा और गला भी खराब होगा तब ही मुझे ध्याना है कि आप से अभी हथे भर पहले म में आपने बताया था पांच नहीं चार काली मिच के दने और दो चुटकी सौंट और गुड़ स्वादानुसार और क्या था तुलसी के पत्ते चार पांच सबको एक गलास पानी में उबाल के उचाथा ही रहने तक उबालना था और उसको फिर वाद में चान के पीना था तो मैंने वही सुबह उटके जब मुझे ऐसा फिल हुआ तो मैंने इकर लिया फिर उसके बाद मैं चला गया आपस फिर उसके बाद जब अभी शाम को लौट के आया तब एक मुझे कुछ पता ही नहीं था कि मैं बीमार हूँ अभी शाम को जब लौट के आ तो मुझे तो सुबह बुखार होने जा रहा था, गले में खराश थी, लेकिन इस समय कुछ पता ही नहीं चला है, कि कुछ समस्या भी थी मुझे, मुझे बिल्कुल बोली गया, मैं आफिस गया, मुझे बिल्कुल शूम अंतर हो गए काड़ा पीने के बाद, मेरा ध्यान ही नहीं कि बुखार भी था मुझे, तभी मुझे अभी ध्यान आया कि आपको बता दे कि लब पिछले बार भी उपाय किया था, और वो तो बुखार के लिए किया था, तो गले में खराश भी थी, और भी प्राब्लम थी, वो सब एक ही बार काड़े पीने से सही हो गई, तो बहुत धन्यवाद आपका, बंदे मातरम भीगा